हेलो फ्रेंड, नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ एक cutting और stitching की वीडियो शेयर करने जा रहे हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे जागो वाला जो लहंगा होता है वो कैसे बनाया जाता है। तो इसके लिए जो कपड़ा और इसकी stitching का तरीका है वो मैं सारा आपको इस वीडियो में बताऊंगी।
अब इसके लिए जो हमने कपड़ा लिया है वो मैंने फोर मीटर लिया है। मेरे पास ये चार मीटर कपड़ा है, इसको मैंने डबल कर लिया है। मैं आपको दिखा देती हूँ नीचे की तरफ से। ये देखिए, ये कपड़ा मेरे पास डबल है। तो आप यहाँ पे पाँच मीटर, छः मीटर, जितना भी घेरा आप चाहते हो कपड़े का उतना आप ले सकते हो। लहंगे का घेरा ज़्यादा से ज़्यादा दस मीटर तक भी बनता है। जो लोग फुल घेर में बनाते हैं वो दस मीटर तक भी बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने कपड़े को डबल कर लिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसको डबल किया है, ये वाले हिस्से को, और इस साइड मैंने इसको सिल लिया है। यहाँ पे एक सिलाई लगा ली है, ये देखिए, और इसे बंद कर लिया है। मतलब चार मीटर कपड़ा लिया है और उसको एक साइड से हमने बंद कर लिया है। अब इसको बनाने का तरीका मैं आपको बताऊंगी, बहुत ही ज़्यादा आसान है। कोई भी एक साइड से इसे सिलना हम शुरू करेंगे। जिस तरह हमने कपड़े को इधर सिल लिया है, ये हमारे पास लाइनिंग का पीस है। लाइनिंग का जो पीस है उसको भी हमने सेम उसी तरह सिल लेना है। यहाँ पे इसे इस तरह बंद कर लेंगे। ये जो लाइनिंग है ये दो मीटर ली है मैंने, और यहाँ पे जो कपड़ा मेन लिया है वो चार मीटर लिया है। मेन कपड़ा बढ़ेगा लेकिन जो लाइनिंग का हिस्सा रहेगा वो सेम इसी तरह रहेगा। जैसे आगे भी आप बनाना चाहते हो बड़े घेरे में, यहाँ पे छः या सात मीटर का, तो लाइनिंग सिर्फ दो ही मीटर लगेगी। तो चलिए पहले मैं इसको सिल कर बताती हूँ आपको।
यहाँ पे जो कपड़ा है, मेन फैब्रिक है जो लहंगे वाला, उसको हमने बीच में से तो सिल लिया था। अब हम इसमें प्लेट डालना शुरू करेंगे। तो हम वन बाय वन इसमें प्लेट डालेंगे। जैसे प्लेट हम सलवार में डालते हैं उसी तरह की प्लेट हमने डालने हैं। दो से तीन इंच कपड़ा आप छोड़ दीजिए साइड में, उसके बाद प्लेट लगाना शुरू कीजिए। एक इंच की प्लेट आपने लगानी है और इसको इस तरह रेडी करना है। अगर आपके पास कपड़ा चार से पाँच मीटर से ज़्यादा है, जैसे चार मीटर से ज़्यादा है, छः और सात मीटर का आप लहंगा बना रहे हो, तो यहाँ पे प्लेट का साइज़ आपने बड़ा कर देना है। फिर हम प्लेट का साइज़ दो इंच तक भी ले सकते हैं। तो इस तरह हम प्लेट लगाकर पहले रेडी करेंगे सारे पीस को, फिर उसके बाद आपको बताऊंगी क्या करना है, बेल्ट कैसे लगानी है और इसमें लाइनिंग कैसे अटैच करनी है। तो अब देखिए यहाँ पे हमने प्लेट लगा ली है। साइडों में तीन या चार इंच का कपड़ा साइडों में दोनों साइड छोड़ दिया है हमने। और ये जो बेल्ट लगती है नॉर्मल हमारी हिप से चार से पाँच इंच ज़्यादा लगेगी। जैसे अगर हाफ की हिप है हम यहाँ पे बाईस इंच, तो यहाँ पे आप इसे टोटल में देखिए यहाँ पे मैंने पाँच इंच के करीब ज़्यादा ले लिया है। बाईस इंच हिप है हमारी, तो यहाँ पे हम इसको पाँच से पाँच से छः इंच ज़्यादा ले लेंगे, तभी हमारी यहाँ पे प्लेट अच्छी आएगी। जो हमारी बेल्ट लगेगी तभी परफेक्ट लगेगी। अब सबसे पहले इसके अंदर लाइनिंग लगाने का तरीका बताती हूँ। लाइनिंग को पहले इस तरह सिल लेते हैं। जैसे लहंगे को हमने सिल लिया था, कपड़े को जोड़ लिया था, उसी तरह हमने पहले लाइनिंग को इस तरह बीच में से जोड़ लेना है। अब हम लाइनिंग सिलने का आपको तरीका बताएंगे। ये जो उल्टी साइड है उस साइड हम लाइनिंग को जोड़ेंगे, सीधी साइड इसको बिल्कुल नहीं लगाना है। अब लाइनिंग को इसके अंदर पहले डाल लेते हैं, इस लहंगे के अंदर की तरफ डाल लेंगे इसको।
इस तरह हमने इसके अंदर डाल लेना है और एक किनारे से सिलना शुरू करना है। जिस साइड ये सिलाई लगी है उसी साइड से हम शुरू करते हैं। दोनों सिलाइयों को आपस में मिला लेंगे और stitching करना यहाँ से स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ पे जहाँ पे हम stitching शुरू कर रहे हैं, ये देखिए जो मेन फैब्रिक था हमारा चार मीटर था, लेकिन लाइनिंग हमारी दो मीटर है, तो इतने सारे प्लेट इसमें नहीं आएंगे। यहाँ पे इसमें बीच बीच में आपने कहीं कहीं प्लेट देना है। सारी लाइनिंग को आपने यहाँ पे पाँच से चार इंच बीच में छोड़ दीजिए, उसके बाद एक प्लेट दे दीजिए। इस तरह हम बीच बीच में छोटे छोटे प्लेट्स इसके दे देंगे और लाइनिंग हमारी सेट हो जाएगी। और नीचे वाली प्लेट्स का भी ध्यान रखेंगे, वो प्लेट्स दबनी नहीं चाहिए और बिल्कुल ख़राब नहीं होनी चाहिए। अब हम कहीं कहीं बीच बीच में इसको प्लेट को लगाएंगे और लाइनिंग को कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए लाइनिंग हमने जोड़ ली है, बीच बीच में प्लेट लगा लिए थे। यहाँ पे अब हम इसमें बेल्ट लगाएंगे। ये जो कपड़ा है मैंने चार इंच की चौड़ाई का कपड़ा ले लिया है। चार इंच चौड़ाई को हमने लंबाई में कट कर लेना है। जितना हमारा हिप का साइज़ है उतना इसके बराबर इसको कट कर लेंगे। जैसे इसका घेरा मैंने जितना रखा है उस हिसाब से हमने इसको काट लिया है। अब हम सीधी साइड से इसको लगाएंगे। बेल्ट को हम उल्टी साइड रखेंगे और सीधी साइड इसको सिलाई को लगाना है। ये उल्टा सिलना है, हमने सिलाई को पलटी करना है। तो अब हम इस पहले बेल्ट को इस तरह जोड़ लेंगे, उसके बाद फिर आपको बताऊंगी जोड़ कैसे लगाना है इसके अंदर। इसको हमने बिल्कुल सीधा सिलना है और यहाँ पे जो प्लेट है उसका ध्यान रखेंगे, प्लेट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने चाहिए। और नीचे वाले जो लाइनिंग का पीस है उसको भी ध्यान से पीछे की तरफ करके ही सिलेंगे। अब देखिए जब हम बेल्ट को जोड़ रहे हैं तो यहाँ पे सिलाई लगेगी। बेल्ट को हमने यहाँ पे बीच में से जोड़ना है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए कपड़ा जितना आपका एक्स्ट्रा है उसे कट कर दीजिए और सिलाई को लगा दीजिए। इस तरह ये कपड़ा हमारे पास एक्स्ट्रा है, इसे निकाल देते हैं और यहाँ पे इसको जोड़ लेते हैं। जोड़ने के बाद हमने इसको सिलाई को कंप्लीट करना है।
बेल्ट को हमने इसने जोड़ लिया है। ये सिलाई का जो छो, छोटा सा टुकड़ा रह गया था उसको हम इस तरह सिल लेंगे। अब इसे सिलने के बाद इस सिलाई को हमने दबा देना है। इस तरह हम इस तरह सीधा रखेंगे। पहले सिलाई को हमने इस तरह सीधा कर लेना है और इसको नीचे की तरफ रख के दबा देना है। जो सिलाई का फेस होगा वो ऊपर की तरफ रखेंगे और इसे इस तरह स्टिच कर लेंगे। ये देखिए, अब सिलाई को मैंने अच्छी तरह दबा दिया है। अब इलास्टिक की बारी आती है। यहाँ पे हम इलास्टिक को नाप लेंगे। ये जो इलास्टिक है मैंने यहाँ पे पंद्रह इंच वन साइड ली है और ये टोटल में तीस इंच है। तीस इंच हम इसे कट कर लेंगे। यहाँ पे चालीस इंच हिप के लिए तीस इंच इलास्टिक लगेगी और इसे हम राउंड में इस तरह सिल लेंगे। पहले इस तरह आपने सिलाई लगाकर इसको जोड़ लेना है इलास्टिक को। उसके बाद फिर लहंगे के अंदर डालेंगे। अब हम इलास्टिक के अंदर इस बेल्ट को डाल लेंगे। पहले बेल्ट को अपने इस, इसके अंदर डाल लेना है और इसे सेट करते हुए ऊपर से जो हमारी बेल्ट है उसे हमने फोल्ड करना है। इस तरह हम इसे फोल्ड करेंगे। इसे हम सिलाई के बिल्कुल बराबर रखेंगे इलास्टिक को और इस तरह इसे टर्न करेंगे और इस तरह थोड़ा सा अंदर की तरफ मोड़ते हुए जो धागे वगैरह हैं सारे अंदर की तरफ कर दें और इस सिलाई को आपने इस तरह लगाना शुरू करना है। अब जब आप सिलाई को लगा रहे हो तो आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो सिलाई है वो इलास्टिक के ऊपर बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। जो सिलाई लगेगी सिर्फ कपड़े के ऊपर लगेगी। अगर सिलाई हमारी इलास्टिक के ऊपर लग जाती है तो इलास्टिक में जो स्टिचिंग होगी वो ख़त्म हो जाएगी और आपकी जो फिनिशिंग है बिल्कुल नहीं आएगी। अब आप ध्यानपूर्वक इस चीज़ को देखते हुए कि सिलाई इलास्टिक के ऊपर ना आए, ओनली कपड़े के ऊपर आए, तो इस बेल्ट को इस तरह मोड़ते जाएंगे। अब देखिए जब एंड आता है तो उस टाइम क्या होता है कि इलास्टिक हमारी कम रह जाती है और हमारी बेल्ट बड़ी रह जाती है। तो आपने क्या करना है, इलास्टिक को हल्का हल्का सा खींचना है और बेल्ट को सेट करते हुए आपने इसको अंदर की तरफ फोल्ड करना है। बस थोड़ा थोड़ा इलास्टिक को खींचते जाएंगे और बेल्ट को इस तरह सेट करते जाएंगे। इसी तरह ये सिलाई लगाकर हम इसे कंप्लीट कर लेते हैं। और सिलाई देखिए हमारी लग चुकी है। अब हम इसे थोड़ा सा इस तरह स्टिच करेंगे। जब आप इसे स्टिच करोगे तो जो चुन्नट है वो सारे लहंगे में इक्वल आ जाएंगे और यहाँ पे कोई भी झोल वगैरह बिल्कुल नहीं आना चाहिए। इसे खींचने के बाद आपने इसके ऊपर एक सिलाई लगानी है।
जो इलास्टिक है इसके ऊपर एक बार सिलाई लगा दीजिए, उसकी वजह से सिलाई हमारी घूमेगी नहीं। तो ये देखिए अब हमारा लहंगा ये तैयार हो गया है। अब सिर्फ काम क्या करना है, आपने इसकी लंबाई सेट करनी है। आप जितना भी लंबा लहंगा पहनना चाहते हो, चालीस, बयालीस या थर्टी एट, जितनी भी लेंथ है आपकी, उस हिसाब से आप इस लहंगे को नीचे से फोल्ड करें। उसके बाद फिर इसके नीचे हम लेस लगाएंगे। जैसे कि ये वाला लहंगा है जो चालीस इंच तैयार हमने करना है, तो इसके नीचे से हम जितना कपड़ा भी एक्स्ट्रा है उसे फोल्ड कर देंगे। इसमें तीन इंच के करीब कपड़ा एक्स्ट्रा है हमारा, तो इसको हमने इस तरह फोल्ड कर देना है और इसके ऊपर लेस लगानी है और लाइनिंग है उसे भी हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। लाइनिंग को हम मेन फैब्रिक से दो इंच कम रखेंगे, दो इंच ऊंचा रखेंगे, कहने का मतलब है। तो इसे फोल्ड करके मैं आपको दिखाती हूँ एक बार। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे फोल्ड कर लिया है, घेरे को भी फोल्ड कर लिया है, नीचे लाइनिंग को भी फोल्ड कर लिया है। अब हम इसके ऊपर लेस लगाएंगे, उसके बाद ये हमारा लहंगा बिल्कुल कंप्लीट है। तो अब देखिए यहाँ पे लेस को रखते हैं, मैंने चौड़े वाली लेस ली है, दो इंच के करीब ये चौड़ी लेस है। तो इसको लगाने के बाद इसकी जो ग्रेस आएगी बहुत ही परफेक्ट आती है। तो इस लेस को आपने सीधा रख कर लगा देना है, इसमें कोई भी ज़्यादा झंझट वाला काम नहीं है।
अब देखिए ये हमारा लहंगा बनकर तैयार हो गया है। जागो के लिए ये जो परफेक्ट लहंगा की cutting और stitching मैंने आपको बताई है, आप इसका घेरा देख सकते हैं, पूरे कमरे में इसका घेरा फैल चुका है। तो बहुत ही खुले घेरे का ये चार मीटर में बनाया है मैंने। आप यहाँ पे छः, सात, आठ मीटर कितना भी कपड़ा लगाकर खुले घेरे का यहाँ पे लहंगा ये बना सकते हैं। ऊपर से आप कुर्ती डालिए और आपको ये बहुत ही परफेक्ट लगेगा। इसके साथ मैंने कुर्ता बनाया है, मैं वो भी आपको दिखा देती हूँ। अब देखिए इसके साथ मैंने ये वाली कुर्ती बनाई है और बहुत ही परफेक्ट इसकी मैचिंग हुई है। और जब इसे पहनेंगे तो इसकी जो लुक है वो बहुत ही औसम आती है। तो आपको अगर cutting और stitching पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और आगे हम आपके साथ बहुत सारी वीडियोस लेकर आएंगे। तब तक आप ऐसे ही बने रहें। ये जो लहंगा बना है ये आड़े साइड में बना है, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। सीधी साइड में ये बिल्कुल नहीं बनेगा और ये जो जागो वाला lehnga बनता है ये आड़ी साइड में बनता है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें ज़रूर।